प्रिय छात्रों, आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है। आज हम समझेंगे कि यूक्लिड द्वारा जिन अभिग्रहितों व अभिधारणाओं का प्रतिपादन किया गया था, उन्होंने आगे चलकर इन्हीं अभिधारणाओं व अभिग्रहितों का किस प्रकार से प्रयोग किया। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ लिखा है कि यूक्लिड ने अपने अभिग्रहितों, अभिधारणाओं, परिभाषाओं और पहले सिद्ध किए गए प्रमेयों का प्रयोग करके एक तार्किक श्रृंखला में चार सौ पैंसठ साध्य अर्थात प्रमेय निगमित किए। कितने प्रमेय निगमित किए? चार सौ पैंसठ साध्य या प्रमेय निगमित किए। यह आपको याद रखना है। यूक्लिड ने जिन अभिग्रहितों व अभिधारणाओं को प्रतिपादित किया था, उन्होंने उनका प्रयोग अन्य प्रमेयों व अभिधारणाओं को सिद्ध करने के लिए किया। हम यहाँ पर दो उदाहरण देखते हैं जिसके माध्यम से हम इनके प्रयोग को समझ पाएंगे। उदाहरण पहला है, यहाँ पर लिखा है यदि ए, बी और सी एक रेखा पर स्थित तीन बिंदु हैं। कौन-कौन से तीन बिंदु हैं? ए, बी और सी एक रेखा पर स्थित तीन बिंदु हैं और बी, बी बिंदु जो है बिंदुओं ए व सी के मध्य स्थित है। कहाँ स्थित है? मध्य में स्थित है। तो सिद्ध कीजिए कि ए बी धन बी सी बराबर ए सी है। यहाँ पर यह एक रेखा है, इसमें ए, बी और सी तीन बिंदु हैं। साथ ही यह जो बी बिंदु है यह ए और सी के मध्य में स्थित है। यहाँ पर मध्य में स्थित का आशय यह नहीं कि यह बिंदु ए और सी के ठीक बीचों बीच है, मध्य से आशय किसी भी स्थिति से है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस आकृति में ए बी धन बी सी के साथ ए सी संपाती है। संपाती का आशय मैंने आपको बताया था। संपाती का आशय क्या होता है? किसी दूसरी आकृति के ऊपर स्थित होना। हमने आपको यूक्लिड के अभिग्रहितों को भी बताया था। तो यूक्लिड का जो चौथा अभिग्रहित है उसके अनुसार वे वस्तुएं जो परस्पर संपाती हों एक दूसरे के बराबर होती हैं। कब बराबर होती हैं? जब दो वस्तुएं परस्पर संपाती हों तो वे एक दूसरे के बराबर होती हैं। यूक्लिड ने यह भी कहा है कि बिंदुओं से होकर एक अद्वितीय रेखा खींची जा सकती है, हमने आपको बताया था। अतः यह सिद्ध किया जा सकता है कि ए बी धन बी सी बराबर ए सी, अर्थात ए बी यह लंबाई जो है और यह लंबाई, इनके योग के बराबर यह पूरी लंबाई है।
और हमें यही सिद्ध करना था। हमने इसको कैसे सिद्ध किया? यूक्लिड ने जो अभिग्रहित दिया था, कौन सा अभिग्रहित? वे वस्तुएं जो परस्पर संपाती हों एक दूसरे के बराबर होती हैं। इस कथन के माध्यम से हमने इसको सिद्ध किया कि ए बी धन बी सी बराबर ए सी। अगला उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर रेखाखंड ए बी है। यूक्लिड की अभिधारणा क्रमांक तीन के अनुसार, हमने आपको यूक्लिड की अभिधारणाएं बताया था, तो उनकी जो तीसरी अभिधारणा है उसके अनुसार किसी को केंद्र मानकर और किसी त्रिज्या से एक वृत्त खींचा जा सकता है। ऐसा किसने कहा था? यूक्लिड ने कहा था। अब हमें ये बात ज्ञात है, कौन सी बात? कि किसी को केंद्र मानकर और किसी त्रिज्या से एक वृत्त खींचा जा सकता है। इस कथन को आधार मानकर हम अब एक रचना करते हैं। देखिए, बिंदु ए को केंद्र मानकर ए बी त्रिज्या लेकर एक वृत्त खींच सकते हैं और इसी प्रकार बी को केंद्र मानकर बी ए त्रिज्या लेकर एक अन्य वृत्त खींचा जा सकता है। हम वैसा ही कर लेते हैं। देखिए, यहाँ पर यह रेखाखंड है ए बी, हम इसको केंद्र मानते हैं। किसको केंद्र मानते हैं? बिंदु ए को, और ए बी के बराबर त्रिज्या लेकर यह वृत्त खींचते हैं। यहाँ पर चाप बना हुआ है जो कि वृत्त का एक भाग है, तो यह चाप हम खींच देते हैं। इसी प्रकार, किस प्रकार? जैसे कि ए को हमने केंद्र माना था और ए बी त्रिज्या लिया था, ठीक इसी प्रकार अब बी को केंद्र मानते हैं और बी ए के बराबर त्रिज्या लेकर एक वृत्त खींचते हैं। यहाँ पर ए सी जो है वृत्त का चाप है। अब हम देख रहे हैं कि ये जो दोनों वृत्त हैं इस बिंदु पर मिल रहे हैं। कहाँ मिल रहे हैं? इस बिंदु पर मिल रहे हैं। इसके बाद जो चरण है हम उसको पढ़ते हैं। तीसरा चरण क्या है? ए सी व बी सी को मिला देते हैं। ए सी व बी सी को मिला देते हैं। देखिए, इनको हम मिला देते हैं, ए सी व बी सी को, ए सी व बी सी को हम मिला देते हैं। तो इस प्रकार हमें त्रिभुज ए बी सी प्राप्त हो रहा है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यह त्रिभुज ए बी सी निर्मित हो रहा है। अब हमें यह त्रिभुज ए बी सी तो प्राप्त हो गया, लेकिन हमें यहाँ पर यह सिद्ध करना है कि यह एक समबाहु त्रिभुज है, अर्थात इसकी सभी भुजाएं, कौन-कौन सी भुजाएं? ए बी, बी सी और ए सी बराबर हैं। यह हमें सिद्ध करना है। यदि इनको हमने बराबर सिद्ध कर दिया तो यह एक समबाहु त्रिभुज कहलाएगा, अन्यथा नहीं। तो चलिए हम इसे सिद्ध करते हैं। यहाँ पर देखिए, ए बी बराबर है ए सी के और ए बी बराबर है बी सी के, अर्थात जो ए बी रेखाखंड है उसके बराबर ए सी भी है और बी सी भी है। क्यों है?
क्योंकि ए बी वृत्त की त्रिज्या है, ए सी भी वृत्त की त्रिज्या है और बी सी भी वृत्त की त्रिज्या है, और हम जानते हैं कि वृत्त की त्रिज्याएं हमेशा बराबर होती हैं। अब यूक्लिड ने जो एक अभिग्रहित दिया था उसके अनुसार वे वस्तुएं जो एक ही वस्तु के बराबर होती हैं एक दूसरे के बराबर होती हैं। अतः जब ए बी बराबर बी सी और ए सी बराबर बी सी तो ए बी बराबर ए सी। रेखा चित्र में समझते हैं। देखिए, जब हमने इसको केंद्र माना था, किसको केंद्र माना था? ए को केंद्र माना था, तब हमने त्रिज्या लिया था ए बी और एक वृत्त खींचा था जिसका चाप बी सी प्राप्त हुआ। ए सी को जब हमने मिलाया तो ए बी बराबर ए सी हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि यह भी अर्थात ए बी भी वृत्त की त्रिज्या है और ए सी भी वृत्त की त्रिज्या है। इसी प्रकार जब हमने बी को केंद्र मानकर बी ए त्रिज्या का एक वृत्त खींचा था तो बी ए के बराबर बी सी हो रहा है, क्योंकि बी सी भी क्या है? वृत्त की त्रिज्या है। तो देखिए ए बी बराबर ए सी है और ए बी बराबर बी सी है, तो निश्चित रूप से ए सी बराबर बी सी होगा और यह दोनों ए बी के बराबर हैं। तो इस तरह से हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर प्राप्त त्रिभुज की तीनों भुजाएं बराबर माप की हैं, तो इसीलिए यह एक समबाहु त्रिभुज है। यही हमें सिद्ध करना था। यहाँ पर हमने लिख दिया है कि अतः त्रिभुज एबीसी एक समबाहु त्रिभुज है। कैसे है? क्योंकि हमने निष्कर्ष निकाल लिया कि ए बी बराबर है बी सी और इसके बराबर है ए सी, अर्थात तीनों भुजाएं बराबर हैं। और यह जो बराबर माप हमें ज्ञात हुई यूक्लिड द्वारा प्रतिपादित अभिग्रहित, ये जो लिखा है इससे प्राप्त हुई है। वे वस्तुएं जो एक ही वस्तु के बराबर होती हैं एक दूसरे के बराबर होती हैं। यहाँ यूक्लिड ने बिना कहीं बताए यह मान लिया है कि केंद्रों ए और बी को लेकर खींचे गए वृत्त परस्पर एक बिंदु पर मिलेंगे। तो छात्रों, आज हमने देखा कि यूक्लिड ने जिन अभिग्रहितों व अभिधारणाओं का प्रतिपादन किया है उनका प्रयोग उन्होंने कुछ कथनों को सिद्ध करने के लिए किस प्रकार किया है। इसी प्रकार अनेक कथन हैं जिनको सिद्ध करने के लिए हम यूक्लिड द्वारा प्रतिपादित अभिग्रहितों व अभिधारणाओं का प्रयोग करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।